सभी को जय हिंद। तो UP Police की तैयारी का आज हमारा छत्तीसवां दिन और आज है 4 अप्रैल। तो बिना टाइम बर्बाद किए चलिए हम देख लेते हैं। तो आज का हमारा जो पर्यायवाची है वो है तालाब। तो तालाब का सर, जलाशय, ताल, तड़ाग, पधाकर, सरसी, पुष्कर, पोखर, कासार। तालाब का हमारा पर्यायवाची है सर, जलाशय, ताल, तड़ाग, पधाकर, सरसी, पुष्कर, पोखर, कासार। तो ये हमारा तालाब का पर्यायवाची है जिसे आपको अपने कॉपी में नोट करना है और इसे अच्छे से याद करना है, लिख लिख के बार बार बोलना है, अपने मन में बोलना है, ये अच्छे से याद हो जाएगा। तो एसएससी जीडी का आंसर की भी आ गया होगा, तो आप में से बहुत लोगों ने इसे मिला लिया होगा, तो अपना मिला लिया होगा, जिनका भी होगा उन्होंने अपना मिला लिया होगा कि कितना उनका नंबर बन रहा है। तो यहाँ पे मुझे एक चीज़ कहना है कि आंसर की मिला लिया है तो कम है या नंबर ठीक है, जिसका भी नंबर ठीक है वो अपना रनिंग करे, जिसका कम है ज़्यादा डीमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। अब एकदम मेहनत से UP Police के लिए लग जाइए, अब भी टाइम है भाई, जी जान लगा दीजिए UP Police के लिए, अब कुछ नहीं बचेगा लास्ट में। मतलब जब UP Police का आंसर, सॉरी आंसर की आएगा या रिजल्ट आएगा और जब उसमें नाम नहीं आएगा तो उसके बाद कुछ नहीं बचने वाला है। तो अब भी टाइम है, अब से भी शुरू कर सकते हैं, अभी भी बहुत लेट नहीं हुआ है। तो अब पूरा जी जान लगा दीजिए, चाहे जो हो, बस जी जान लगा दीजिए। तो बिना टाइम बर्बाद के चलिए देख लेते हैं कि आज का हमारा Target क्या है। तो हम सबसे पहले करेंगे कैलकुलेशन, एक से लेकर तीस तक वर्ग लिखेंगे और एक से लेकर तीस तक घन लिखेंगे। अब हम ये तब तक करेंगे जब तक याद ना हो जाए। तो प्लीज़ जल्दी से एक से लेकर तीस तक वर्ग और घन याद कर लीजिए और दस जोड़ घटाना गुणा भाग करना है। ये तो मैं कम से कम बता रहा हूँ, आप चाहे तो बीस जोड़ घटाना गुणा भाग कर सकते हैं, चाहे तो तीस कर सकते हैं। उसके बाद हिंदी में हम क्या करेंगे, उसके बाद हिंदी में हम आज अव्यय के प्रश्न करेंगे। कल हमने कल और परसों दो दिन अव्यय के थ्योरी किया था, तो आज अव्यय के प्रश्न को करेंगे। उसके बाद एक पेज मुहावरा, एक पेज विलोम, एक पेज वाक्यांशों के लिए एक शब्द हम करेंगे। उसके बाद पर्यायवाची, आपको तालाब का पर्यायवाची याद करना है। फिर जीके और जीएस में क्या करना है, मैप का क्लास नंबर अठारह लेना है। इसका लिंक मैं Teligram पे डाल दूंगा, या तो आप यूट्यूब पे सर्च करते हैं, सर्च कर सकते हैं मैप बाय खान सर, ऐसे ही पॉलिटी बाय खान सर, ऐसे ही हिस्ट्री बाय खान सर, ये सारा आ जाएगा यूट्यूब पे। आप बस इतना कह के डालेंगे, आपको प्लेलिस्ट खुल के आ जाएगा। उसके बाद संविधान में क्लास नंबर उन्नीस उनतीस लेंगे और इतिहास में क्लास नंबर तीस और यूपी जीके का कल हमने जनगणना पढ़ा था, जनगणना का वीडियो देखा था और आज हम जनगणना के पीडीएफ को पीडीएफ को रिवाइज करेंगे। तो इसका पीडीएफ मैं Teligram पे डाल दूंगा, तो प्लीज़ ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसे रिवाइज कर लेना। उसके बाद मैथ में हम आ जाते हैं, तो मैथ में बीस प्रश्न लगाएंगे औसत के। और अगर आप औसत करना चाहते हैं तो मैं कई बार बता चुका हूँ, आप आदित्य रंजन सर से औसत के क्लास यूट्यूब पे पढ़ा है फ्री में, आप वहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद रीजनिंग में दो एसएससी के प्रीवियस ईयर के सेट लगाने हैं और आप रीजनिंग करना चाहते हैं तो पीके सर से कर सकते हैं, जो Target विद अंकित पे पढ़ाते हैं। <laughs> सर्दी हो गई है।
उसके बाद स्टैटिक में क्या करना है, तो हमने यूपी जी के का जनगणना पढ़ा है, तो अब हम भारत की जनगणना पढ़ेंगे, क्योंकि ये हमारे सिलेबस में पूरा साफ साफ लिखा है जनगणना। तो हाँ, तो इसका मैं क्या करूँगा, नोट्स नोट्स डाल दूँगा। यूपी की जनगणना का मुझे कोई वीडियो नहीं मिला था जो ऐसी वीडियो है जिसमें पूरा डिटेल में बताया हो, तो इसे हम नोट्स से ही रिवाइज कर लेंगे। तो आज मैं इसका पीडीएफ डाल दूंगा Teligram पे। और एक चीज़ के लिए सॉरी, कल मैंने कहा था कि जितने भी संगठन है उसका मैं पीडीएफ एक ही बार में डाल दूंगा, लेकिन नहीं डाल पाया, तो उसके लिए बहुत बहुत सॉरी। आज मैं उसका भी पीडीएफ डाल दूंगा और यूपी की जनगणना का भी पीडीएफ डाल दूंगा। तो यही था हमारा Target. तो अब बात कर लेते हैं कि मेरा एसएससी जीडी में का मैंने भी पेपर दिया था, तो मेरा कितना नंबर बना। तो मैं एक चीज़ बता दूं कि इससे पहले मेरा जीडी में फाइनल सिलेक्शन हो गया होता, जैसे मेरा अड़सठ क्वेश्चन अगली बार था, मैं फिजिकल भी देने गया था, रनिंग भी पास हो गई थी मेरी, लेकिन मुझे हाइट में छाट दिया था, तो मेरा हाइट कम पड़ गया था, इसलिए मेरा इस बार कोई मतलब नहीं था देने का, बेमन से दिया था। और एक दिन भी मैं जीडी के लिए एक दिन भी किताब नहीं उठाता, ये एक दिन भी ना तो जीडी के लिए पढ़ा था। तो मेरा इस बार पैंसठ बना है, 130 क्वेश्चन लगभग बन रहा है, लेकिन मुझसे मुझे उससे बहुत कोई मतलब नहीं है। वैसे भी मुझे जाना नहीं है, शायद हो सकता है कि मुझे फिजिकल के लिए बुला दे, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं, हाइट तो कमी है। तो आप में से जिनका भी अच्छा खासा नंबर बन रहा है वो अपना पढ़ाई करिए, और जिनका नहीं बन रहा है वो दिन अब मेहनत दुगना कर दीजिए, क्योंकि मेरा मेरा पैंसठ नंबर आया है, सॉरी पैंसठ क्वेश्चन बना है, तो अब मुझे यहाँ से बहुत तगड़ा मोटिवेशन मिल गया है कि अब मुझे अपनी मेहनत और दोगुनी करनी होगी। क्योंकि मैं सोच रहा था कि शायद मेरा सत्तर प्लस चला जाए, लेकिन नहीं गया, क्योंकि रीजनिंग रीजनिंग मेरा पता नहीं कैसे गलत हो गया, रीजनिंग काफ़ी गलत हो गया। मेरा सबसे अच्छा सब्जेक्ट रीजनिंग है और रीजनिंग ही गड़बड़ा गया। तो इसीलिए कहते हैं कि कभी भी कुछ भी हो सकता है एग्जाम में, तो बस मेहनत करो, जितना मेहनत कर किए रहेंगे उतना ही फ़ायदा होगा। तो मुझे आपको अपना बताना था तो मैंने आपको अपना बता दीजिए।